हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी इंडियन कंपनी की जो पिछले 50 साल से मार्केट में है और जिसके पास RBI, IRDA और SEBI जैसे सारे के सारे लीगल लाइसेंस भी हैं। और ये कंपनी पिछले 50 साल से फाइनेंस की इंडस्ट्री में पूरी तरह से छाई हुई है, तहलका मचाया हुआ है और बहुत सारे लोग इसके साथ जुड़ के अर्निंग कर रहे हैं और अपने ड्रीम को फुलफिल कर रहे हैं। एक लीगल कंपनी, एक INDIAN GOVERNMENT की अप्रूव्ड कंपनी, इसके बारे में आज चर्चा करने वाले हैं। कंपनी का नाम है SHRIRAM FINANCE GROUP। आपने नाम जो सुना होगा क्योंकि पिछले 50 साल से ये मार्केट में बढ़िया रन कर रही है। और आज इस वीडियो में मैं आपको SHRIRAM GROUP की हिस्ट्री और इसके अंदर कौन-कौन से सेक्टर आते हैं और इसके पास कौन-कौन से लाइसेंस हैं और इनके जो चेयरमैन हैं उनके बारे में एक एक डिटेल देने वाला हूं। और आगे आने वाले दिनों में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप इस कंपनी से जुड़ के घर बैठे कैसे अर्निंग कर सकते हो। तो दोस्तों, एक लीगल कंपनी आपके लिए लेके आया हूं जिसके साथ जुड़ के आप मंथली क्या एक दिन में भी लाखों कमा सकते हो। डिपेंड करता है कि आपके काम करने का तरीका कैसा है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में पूरी डिटेल देने वाला हूं। वीडियो को स्किप मत करना, ध्यान से देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना, क्योंकि मेरे चैनल पर मिलती है आपको ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो। दोस्तों, इंडिया की बात करूं तो हम सबसे ज़्यादा अगर किसी चीज़ को लीगल मानते हैं जिसके ऊपर हम ट्रस्ट करते हैं तो वो हमारी इंडियन मेंटेलिटी क्या है, बैंक सिस्टम। बैंकिंग सिस्टम को हम काफ़ी ज़्यादा सेफ और सिक्योर मानते हैं और हम अपना जितना भी फंड होता है उसको बैंकिंग सेक्टर में ही इन्वेस्ट करते हैं। लेकिन ये जो बैंक्स होते हैं वो भी तो हमारे पैसे को मल्टीपल करते हैं, हमारे को लोन देते हैं, हमारे को एफडी के ऊपर इंटरेस्ट देते हैं, तो वो वो पैसा कहाँ से मल्टीप्लाई करते हैं? कुछ पैसे को वो फॉरेक्स इंडस्ट्री या स्टॉक एक्सचेंज में डालते हैं, कुछ पैसे को वो ऐसी ही फाइनेंस एजेंसी जैसे SHRIRAM GROUP है, मैक्स LIFE INSURANCE है, बजाज एलियांस है, बहुत अलग अलग इंडस्ट्री होती हैं जिनमें वो इन्वेस्टमेंट करते हैं। क्योंकि ये सारी की सारी जो लीगल कंपनीज हैं इनमें क्या होता है कि उनका पैसा लॉस होने की जो संभावना होती है वो नामात्र होती है। तो हम डायरेक्टली इन कंपनीज के पास अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसके क्या बेनिफिट मिलते हैं हमें? हमें बैंक से ज़्यादा जहाँ पर एफडी के ऊपर आपको रिटर्न मिलेगा, बैंक से ज़्यादा आपको जहाँ पर सिक्योरिटी मिलेगी, बैंक से ज़्यादा आपको जहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, बैंक से ज़्यादा आपको LIFE INSURANCE, बीमा पॉलिसी मिलेंगी। बहुत कुछ ऐसा है जो बैंक में ना रह के हम इन फाइनेंस एजेंसी से उठा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे फ़ायदे हैं जो हम बैंक की बजाय अगर डायरेक्टली इन कंपनी के साथ डील करते हैं तो हमें ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। तो दोस्तों, आज का जो जो ग्रुप है उसका नाम है श्रीराम ग्रुप। श्रीराम ग्रुप है जो वो सन 1974 में स्टार्ट हुआ था और इनको स्टार्ट करने वाले थे मिस्टर आर रंजन, जिनको ऑलरेडी पद्म भूषण मिला हुआ है। तो आप जहां से अंदाजा लगा सकते हो कि कितनी बड़ी हस्ती है। इन्होंने 1974 में एक ग्रुप स्टार्ट किया चिट फंड के नाम पर, जिसका नाम था श्रीराम। धीरे धीरे वो ग्रुप फाइनेंस इंडस्ट्री में बदल गया। उसका काम क्या था कि हम एक कॉमन मैन को भी लोन देंगे, हर एक कॉमन मैन जिसको बैंक रिजेक्ट कर देता है लोन देने के लिए, हम उसको भी लोन प्रोवाइड करेंगे। और इसने पिछले 50 साल में ऐसा करके भी दिखाया। आज श्रीराम ग्रुप की बात करें तो जो बाकी जितनी भी फाइनेंस इंडस्ट्री है या बाकी कंपनीज हैं उनसे बिल्कुल हटके क्यों है, उसके ऊपर थोड़ा सा जहां पर हम विचार विमर्श करते हैं। श्रीराम ग्रुप एक तो 50 साल पुराना ग्रुप है, दूसरा श्रीराम ग्रुप जो है चिट फंड से स्टार्ट होके फाइनेंस की दुनिया में सबसे बड़ा स्तंभ साबित हुआ और आज तक कंटिन्यूसली ये चल रहा है। और इसके अंदर अगर बात करें तो बयालीस सौ से ज़्यादा ब्रांचेस इसकी ऑल ओवर इंडिया है। और इसके पास अगर कस्टमर की बात करें तो लगभग सवा दो करोड़ कस्टमर हैं इसके पास अभी, और अस्सी हज़ार से ज़्यादा एम्प्लॉय इसके साथ डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जुड़े हुए हैं। अगर जहां पर हम इसके नेटवर्थ की बात करें तो वो दो लाख छब्बीस हज़ार करोड़ की है। तो दोस्तों बहुत ही बड़ा ग्रुप है। यही एक रीज़न है कि इस इंडस्ट्री ने फाइनेंस से स्टार्ट करके धीरे धीरे LIFE INSURANCE में भी कदम रखा, धीरे धीरे इसने इसने MEDICAL INSURANCE में भी कदम रखा, इसने लोन प्रोवाइड करने भी स्टार्ट किए। अब जो बैंकिंग सेक्टर में एफ डी, आर डी, जहां तक कि म्यूचुअल फंड और स्टॉक एक्सचेंज में भी उतर चुका है। तो सबसे पहले थोड़ा सा हम इसका रिसर्च कर लेते हैं विकीपीडिया के ऊपर। दोस्तों विकीपीडिया एक रिसर्च इंजन है, वहां पर जाके आप श्रीराम ग्रुप को सर्च करोगे तो वहां पर ये आपको क्या बताता है कि श्रीराम ग्रुप फिफ्थ अप्रैल 1974 को आर त्यागराजन ने स्टार्ट किया था और ये एक चिट फंड कंपनी थी स्टार्टिंग में और धीरे धीरे ये इंश्योरेंस बिजनेस में एंटर हो गई। अब जहां पर आप देख सकते हो श्रीराम ग्रुप का लोगो, नीचे आप देख सकते हो industry, financial service, insurance and real estate में भी है। कब ये स्टार्ट हुआ, हेडक्वार्टर इसका चेन्नई तमिलनाडु में है। रेवेन्यू की बात करूं तो जहां पर आप देखिए एक लाख करोड़ से ज़्यादा, यानी कि यूएस डॉलर में चौदह बिलियन से ज़्यादा का इसका नेटवर्थ है। और जे ग्रुप में कौन-कौन से और सेक्टर हैं आप उसके ऊपर भी जाइए। श्रीराम फाइनेंस है, श्रीराम हाउसिंग फाइनेंस है, श्रीराम LIFE INSURANCE है, श्रीराम GENERAL INSURANCE है, श्रीराम इनसाइट है, श्रीराम फॉर्चून है, श्रीराम एएमसी है, श्रीराम वेल्थ है, श्रीराम प्रॉपर्टीज है और ऐसे अनेक ग्रुप आपको और भी मिल जाएंगे जो सारे के सारे श्रीराम ग्रुप के साथ ही लिंक हैं। और ये बाकी फाइनेंस ग्रुप से अलग क्यों है, हटके क्यों है, उसका रीज़न ही यही है कि बाकी जितने भी मार्केट में फाइनेंस इंडस्ट्री चल रही है, कोई सिर्फ इंश्योरेंस के ऊपर डील करता है, कोई सिर्फ और सिर्फ लोन के ऊपर डील करता है, कोई सिर्फ और सिर्फ म्यूचुअल फंड के ऊपर डील करता है और कोई सिर्फ बैंकिंग सेक्टर के कुछ जो पहलू है उसको लेके चलता है। लेकिन ये एक ऐसा ग्रुप है जिसमें आपको अनगिनत ही लगभग जितना भी फाइनेंस का काम होता है वो सारी की सारी इंडस्ट्री एक ही ग्रुप के अंदर मिल जाती है। चाहे आपने ट्रक फाइनेंस करवाना हो, चाहे आपने बिजनेस लोन लेना हो, चाहे आपने एफडी करनी हो, चाहे आपने म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट करना हो, चाहे आपने MEDICAL INSURANCE लेना हो, कोई भी सेक्टर है, जहां तक कि आपने अगर थर्ड पार्टी किसी कार की या बाइक की इंश्योरेंस करवानी है तो वो भी ये ग्रुप प्रोवाइड करता है। तो आपको करना क्या है, सिर्फ इस ग्रुप से एक बार जुड़ जाना है, तो जितने भी ये आपके काम है ये सारे के सारे आप इसी ग्रुप में से कर सकते हो। तो इसीलिए ये सबसे अलग है क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल है। और अभी बात करते हैं इसके लाइसेंस की। अगर इंश्योरेंस सेक्टर की बात करें, IRDA का लाइसेंस है, जिसको हम insurance regulatory and development authority of India के नाम से जानते हैं। जितनी भी इंश्योरेंस एजेंसी होती हैं, जितनी भी इंश्योरेंस के सेक्टर्स होते हैं, उनको अगर मार्केट में इंश्योरेंस के नाम पर पैसे का लेन देन करना है या लोगों का बीमा करना है तो उसको IRDA से मान्यता लेनी पड़ती है, जो इसके पास ऑलरेडी मौजूद है। उसके बाद दूसरी चीज़ RBI, reserve bank of India, कौन नहीं जानता। अगर आपको बैंकिंग सेक्टर के कुछ काम करने हैं तो आपको RBI की मान्यता लेनी पड़ती है। अगर आप नॉन बैंकिंग सेक्टर से हो तो आपको NBFC का लाइसेंस प्रोवाइड करते हैं। तो जो NBFC का लाइसेंस है वो भी इसके पास है, जो RBI की तरफ से इसको मिला हुआ है। तो बैंकिंग सेक्टर और इंश्योरेंस सेक्टर इसने कवर कर लिया। अब बात आती है एक्सचेंजेस की, MUTUAL FUNDS की, चिट फंड्स की। तो ये सारी चीज़ों के लिए आपके पास होना चाहिए SEBI का लाइसेंस। अब SEBI क्या होता है? The security and exchange board of India. जितनी भी एक्सचेंजेस इंडिया में लिस्टेड हैं, जो एज ए ब्रोकर हाउस भी काम करती हैं, वो SEBI के अंडर आती हैं। तो securities and exchanges board of India का जो लाइसेंस है वो भी इसके पास मौजूद है। तो ये सारे के सारे लाइसेंस इसने लेके रखे हुए हैं। ये बहुत बढ़िया बात है कि एक ही शोरूम में आपको बहुत सारे अलग-अलग शॉप्स जहाँ पर मिल जाएंगी। आपको करना क्या है, बस इस ग्रुप के साथ जुड़ना है और आप जहाँ पर दो तरह की जॉब कर सकते हो। वो क्या है, एक आप इनके एम्प्लॉय बन सकते हो, उसके लिए आपको पहले इनकी वैकेंसी का पता करना पड़ेगा कि आपके शहर में या दूसरे किसी शहर में किसी ऑफिस में वैकेंसी खाली है तो आपको उसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा। उसका एक जनरल टेस्ट भी होता है, अगर आप वहां से उस टेस्ट को पास करते हो उसके बाद आपका इंटरव्यू भी होगा नॉर्मल, वो इंटरव्यू होना चाहिए। उसके बाद आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें आपके पास हैं तो आप इसके एजेंट या इसके डिस्ट्रीब्यूटर बन सकते हो। दूसरा तरीका क्या है कि आप डिजिटल मार्केटिंग की दुनिया है आज, घर बैठे आप इसकी आईडी ले सकते हो। उसके लिए भी कुछ अलग से टारगेट्स रहते हैं, अगर आपने वो फुलफिल कर लिए तो आप घर बैठे बिना किसी टारगेट के, बिना किसी ऑफिस में जाए इसके सर्विस एजेंट बन सकते हो, इसके डिस्ट्रीब्यूटर बन सकते हो और अपनी अर्निंग कर सकते हो। आपको ज्वाइनिंग लेटर भी मिलेगा, आपको ऑफर लेटर भी मिलेगा और जहां पर जो आपको सैलरी आएगी वो आपके अकाउंट में आएगी।
हर एक चीज़ टीडीएस काट के जीएसटी लगा के ही आपको मिलेगी जहाँ पर। तो हर एक चीज़ जो भी आप चाहे कोई इंश्योरेंस करते हो, चाहे कोई लोन करते हो, हर एक चीज़ का आपको प्रॉपर एक RBI के अंडर बॉन्ड जो है वो आपको मिलेगा। तो ये बहुत ही बढ़िया इंडस्ट्री है, बहुत ही बढ़िया काम है, जहाँ पर हमें कोई भी धोखाधड़ी की टेंशन नहीं है, जहाँ पर हमें किसी भी पैसे की लाइबिलिटी लेने की चिंता नहीं है। बहुत ही बढ़िया काम है। आज की वीडियो में मैंने आपको बताया इसका हिस्ट्री, किसने इसको स्टार्ट किया, क्या उसका मकसद था और कौन-कौन सी इंडस्ट्री इसके अंदर आती हैं और कौन-कौन से लाइसेंस इसके पास हैं और आप कैसे इसके साथ जुड़ सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको प्रॉपर डिटेल बताऊंगा कि इसके साथ जुड़ने के आपको बेनिफिट्स क्या हैं और आपको जो सैलरी मिलेगी कितनी मिलेगी और कैसे मिलेगी। ये पूरी डिटेल्ड एक अलग से वीडियो बना, क्योंकि आज वाली वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी अगर मैंने उस चीज़ को जहाँ पर इंक्लूड कर दिया तो। तो आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। वीडियो को आगे लाइक और शेयर करना अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना, क्योंकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेंगी। तो दोस्तों फिर मिलेंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।